हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब के चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे पर्यावरण के बारे में। पर्यावरण से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। पहला प्रश्न है कि कराची किस नदी के किनारे स्थित है, यानी कि कराची जो है कि किस नदी के किनारे है, तो यह सिंधु नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न है कि विश्व में कितने देश भू आवेष्टित हैं, यानी कि विश्व में कितने देश भू आवेष्टित आवेष्टित है, तो यह चौवालीस जो देश है भू आवेष्टित है। अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश कौन सा है, तो विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश है कजाकिस्तान है। कौन सा देश है? कजाकिस्तान है। अगला प्रश्न है कि गेहूं के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो गेहूं के उत्पादन में पहले स्थान पर चीन है। अगला प्रश्न है चावल के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो चावल के उत्पादन में भी पहले स्थान पर चीन का ही नंबर आता है। अगला प्रश्न है कि मक्का के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, यानी कि मक्का के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो कि मक्का उत्पादन में पहले स्थान पर है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि तिलहन के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, यानी कि तिलहन के उत्पादन में, तो तिलहन के उत्पादन में पहले स्थान पर ब्राजील है। कौन है? ब्राजील है। अगला प्रश्न है मूंगफली के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो मूंगफली के उत्पादन में पहले स्थान पर चीन है। अगला प्रश्न है कपास के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो कपास के उत्पादन में पहले स्थान पर जो है कि चीन है। कौन देश है? चीन है। अगला प्रश्न है जौ के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो जौ के उत्पादन में पहले स्थान पर रूस का नंबर आता है। अगला प्रश्न है जई के स्थान जई के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, यानी कि जई के उत्पादन में, तो जई के उत्पादन में पहले स्थान पर है रूस है। अगला प्रश्न है कि सोयाबीन के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, यानी कि सोयाबीन के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो पहले स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका है। अगला प्रश्न है कि मोटे अनाज के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है, यानी कि जो मोटा अनाज है उसको उत्पादन करने में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो संयुक्त हाँ, मोटे अनाज के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका है। कौन सा देश है? संयुक्त राज्य अमेरिका है। अगला प्रश्न है कि चाय के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो चाय के उत्पादन में पहले स्थान पर कौन है? चीन है और दूसरे स्थान पर भारत है। अगला प्रश्न है, चुकंदर के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है? यानी कि चुकंदर के उत्पादन में पहले स्थान पर रूस है। अगला प्रश्न है, रबर के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर आता है? तो रबड़ के उत्पादन में पहले स्थान पर थाईलैंड का आता है। अगला प्रश्न है, गन्ना के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान है? तो गन्ना के उत्पादन में पहले स्थान पर देश कौन सा है? भारत है। अगला प्रश्न है कि प्राकृतिक संसाधनों का मूल स्रोत क्या है? यानी कि जो प्राकृतिक संसाधन है उसके मूल स्रोत कौन-कौन से हैं? तो उसका मूल स्रोत है प्रकृति, यानी कि नेचर है। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय वन आयोग की स्थापना कब की गई है? यानी कि केंद्रीय वन आयोग की स्थापना कब की गई है? तो यह उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में की गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय वन सर्वेक्षण संगठन की स्थापना कब की गई थी? तो यह उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब की गई थी? तो यह 1906 ईस्वी में भारतीय वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर स्वच्छ जल का प्रतिशत कितना है? यानी कि पृथ्वी पर पीने लायक पानी का परसेंटेज कितना है? तो 2.5 है। अगला प्रश्न है, स्वच्छ जल का कितने प्रतिशत ग्लेशियर में बर्फ के रूप में है? तो यह 1.97% जो है कि स्वच्छ जल ग्लेशियर में बर्फ के रूप में है। अगला प्रश्न है कि स्वच्छ जल का कितने प्रतिशत भूमिगत जल के रूप में है? तो यहाँ पर 0.5% ही स्वच्छ जल भूमिगत जल के रूप में स्थित है। अगला प्रश्न है, स्वच्छ जल का कितने प्रतिशत नदी के जल के रूप में है? तो यह zero point two, zero point zero two percent है। अगला प्रश्न है कि जल संसाधनों के प्रबंधन में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? तो जल संसाधन के प्रबंधन में पहले स्थान पर गुजरात है। अगला प्रश्न है कि जल संसाधनों के प्रबंधन में कौन सा हिमालयी राज्य पहले स्थान पर है? तो वह त्रिपुरा है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य जीवन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त आर्द्रता कितनी होती है? तो 60% सर्वाधिक आर्द्रता होती है।
अगला प्रश्न है कि मनुष्य जीवन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त तापमान कितना होना चाहिए? 25 डिग्री होना चाहिए सामान्य जीवन के लिए। अगला प्रश्न है, भूमिगत जल के दोहन के कारण सर्वाधिक प्रभावित होने वाला शहर कौन सा है? तो भूमिगत जल के दोहन के कारण सर्वाधिक प्रभावित होने वाला शहर है तो वह ब्रुकलिन है। कौन है? ब्रुकलिन है। अगला प्रश्न है, इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? यानी कि इकोलॉजी शब्द का पहली बार प्रयोग किसने किया था? तो यह अर्नेस्ट हेकेल ने किया था। किसने किया था? अर्नेस्ट हेकेल ने किया था। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी का जनक किसे कहा जाता है? यानी कि पारिस्थितिकी का जनक किसे कहा जाता है? तो यह अर्नेस्ट हैकल को पारिस्थितिकी का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस विटामिन का निर्माण प्रकाश की उपस्थिति में होता है? तो प्रकाश की उपस्थिति में विटामिन डी का निर्माण होता है। किसका होता है? विटामिन डी का। अगला प्रश्न है कि किस प्रोटीन का निर्माण प्रकाश की उपस्थिति में होता है? तो प्रकाश की उपस्थिति में जो प्रोटीन का निर्माण होता है उसे हम कैरोटीन कहते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा लोयस मैदान किस देश में स्थित है? तो यह चीन में स्थित है। अगला प्रश्न है, वायु द्वारा उड़कर दूसरे स्थान पर जाने वाली मृदा क्या कहलाती है? तो उसे वाटार्ड मृदा कहते हैं। अगला प्रश्न है कि क्लोरोफिल के निर्माण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? तो मैग्नीशियम है क्लोरोफिल के निर्माण के लिए। अगला प्रश्न है, वाष्पीकरण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? तो पोटेशियम है। वाष्पीकरण के लिए महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? पोटेशियम है। अगला प्रश्न है कि पौधे जड़ें के द्वारा किस क्रिया से जल अवशोषित करते हैं? तो यह केशिकत्व के द्वारा पौधे जड़ के जल को अवशोषित करते हैं। अगला प्रश्न है कि उच्च पारिस्थितिकीय उत्पादकता पाई जाती है तो यह उष्ण एवं शीतोष्ण कटिबंधीय वन में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, मध्यम पारिस्थितिकीय उत्पादन पाई जाती है, यानी कि मध्यम पारिस्थितिकीय उत्पादकता पाई जाती है तो यह घास है। अगला प्रश्न है कि न्यूनतम पारिस्थितिकीय उत्पादकता पाई जाती है, यह मरुस्थल में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, किस रेखा के पास शीत ऋतु नहीं पाई जाती है, यानी कि किस रेखा के पास शीत ऋतु नहीं पाई जाती है, तो यह भूमध्य रेखा <coughs> में शीत ऋतु नहीं पाई जाती है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी पर पवन के संचरण का कारण क्या है? तो यह वायुदाब की प्रवणता है। अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक होने वाली वर्षा का प्रकार क्या है? यानी कि विश्व में जो सर्वाधिक वर्षा होती है उसका प्रकार क्या है? तो यह प्रकार है पर्वतीय वर्षा का। कैसा प्रकार है? पर्वतीय वर्षा का। अगला प्रश्न है कि समुद्र के तल में रहने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? तो समुद्र के तल में रहने वाले जीवों को बेंथस कहते हैं। क्या कहते हैं? बेंथस। अगला प्रश्न है कि पंपास घास का सर्वाधिक विस्तार किस देश में है? यानी पंपास जो घास है इसका विस्तार किस देश में ज्यादा मात्रे, मात्रा पर है? तो यह अर्जेंटीना देश में है। अगला प्रश्न है, भारत में प्रति व्यक्ति वनों का क्षेत्रफल कितना है? तो यह zero point one one hectare है। अगला प्रश्न है, विश्व में प्रति व्यक्ति वनों का क्षेत्रफल कितना है? तो विश्व में जो है कि one point zero eight hectare है। अगला प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाए जाने वाले वन है, यानी कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाए जाने वन कौन से हैं? तो उस वन को हम मैंग्रोव वन कहते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching video.